हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज मैं आपको Sadabahar ka paudha dikha rahi hun। इसकी दो वैरायटी होती हैं, देसी और hybrid. आज जो पौधा मैं आपको dikha rahi hun ये hybrid vinca है और इसमें कई कलर के flower plant मिलते हैं और जो देसी वैरायटी होती है उसमें दो कलर के आते हैं। ये जितने भी प्लांट आप देख रहे हैं ये hybrid वैरायटी के हैं और इसमें डिफरेंट कलर वैरायटी के flower plant मिलते हैं। इस समय ये पौधा आपको फ्लावरिंग करता हुआ नर्सरी से मिल जाएगा। ये ट्वेंटी रुपीज़ से लेकर ट्वेंटी फाइव रुपीज़ तक ये पौधा मिलता है और इस पौधे को आप कटिंग बीज से आसानी से लगा सकते हैं। तो आज हम इस पौधे की केयर के बारे में जानेंगे कि इस पौधे को की केयर हम कैसे करें और किन-किन बातों का इस पौधे को लगाते समय हम ध्यान में रखें जिससे ये पौधा हमारे गार्डन में हमेशा बना रहे और लंबे समय तक फ्लावरिंग करता रहे। क्योंकि ये छोटा सा पौधा होता है, इसकी हाइट ज़्यादा नहीं होती है, देसी वैरायटी की हाइट ज़्यादा जाती है और उसमें भी फ्लावरिंग काफ़ी होती है, परंतु उसमें दो ही कलर आते हैं, वाइट और लाइट पर्पल, और इसमें काफ़ी कलर आते हैं। ये प्लांट बहुत नाजुक सा होता है, बहुत जल्दी ये फंगस का शिकार हो जाता है और इस पौधे को बचाना थोड़ा मुश्किल है। तो इसको थोड़ी सी कई बातों को इसमें ध्यान में रखना होगा तो जिससे कि यह पौधा हमारे गार्डन में हमेशा बना रहे। तो आज हम इसकी केयर के बारे में जानेंगे। मैं अपने पौधे की केयर कैसे करती हूँ वो बातें मैं आज दोस्तों आपसे साझा करूँगी। तो चलिए दोस्तों जानते हैं इस पौधे की केयर के बारे में। मैं शांति जोशी Shyama gardening में आपका स्वागत करती हूँ और आज जो पौधा मैं आपको dikha rahi hun ये है hybrid vinca और आज मैं इसके कई पौधे लेके आई हूँ और आपको लगाते हुए भी दिखाऊंगी, इसकी मिट्टी तैयार करते हुए भी दिखाऊंगी। तो अगर हम इस पौधे को नर्सरी से लेके आते हैं तो उस समय ये काफ़ी अच्छा रहता है, हेल्थी भी दिखाई देता है, परंतु घर आते ही बहुत जल्दी से ये ख़त्म हो जाता है, मर जाता है, सूखने लगता है। इस पौधे को जब भी हम लेके आएँ एकदम आप रिपोर्ट ना करें, एक दो दिन अपने गार्डन में इसे बना रहने दें। मैं एक हफ्ते पहले इन पौधों को लेके आई थी और आज मैं इनको पौधों को रिपोर्ट करते हुए आपको दिखाऊंगी। ये जो पौधा है ये बहुत नाजुक पौधा होता है। जब भी हम विंटर के पौधों को लगाते हैं तो हम बरसात के बाद ही विंटर में गार्डनिंग करते हैं। बरसात में काफ़ी गमले हमारे भीग जाते हैं और काफ़ी गमलों में काई लग जाती है, जिससे गमले में काफ़ी नमी बनी रहती है मिट्टी के गमलों में। अगर आप मिट्टी के गमले में लगा रहे हैं तो उनको अच्छी तरह से आप उन्हें धूप में सुखा लें। सूख जाने के बाद ही उस गमले का प्रयोग करें। अगर आप नए गमले में ला रहे हैं तब तो कोई बात नहीं, अगर आप पुराने गमले में लगा रहे हैं तो उसको अच्छी तरह से साफ़ कर लें। देखिए कितनी काई लगी थी, मैंने इसको साफ़ कर लिया है और अब मैं पेंट कर रही हूँ।
अगर आप पेंट नहीं करना चाहते तो अच्छी तरह सुखाने के बाद झाड़ लें उस गमले को, सफाई कर लें, उसके बाद ही आप इस hybrid vinca के पौधे को लगाएँ, क्योंकि इस पौधे में, इस गमले में काई काफ़ी लगी रहती है बरसात में, और गमले में काई लगी रहेगी तो पौधे में भी बहुत जल्दी से फंगस लग जाएगी। अगर आपकी मिट्टी गीली है तो उसे पूरी तरह से आप सुखा लें। अगर आपने ओपन एरिया में अपनी कंपोस्ट रखी है तो उसको भी सुखा लें, क्योंकि बरसात में कंपोस्ट में काफ़ी कीड़े मकोड़े और चींटियाँ हो जाती हैं, तो धूप में सूखने के बाद सारे ये साफ़ हो जाएंगे। और जब आपकी मिट्टी बिल्कुल भुरभुरी हो जाए, उसमें सीलन बिल्कुल ख़त्म हो जाए, या आपके जो कंपोस्ट यूज कर रहे हैं आप उस वो बिल्कुल सूख जाए, तभी आप इसका प्रयोग करें, और अन्यथा नहीं तो आपका जो vinca का पौधा है बहुत जल्दी ये फंगस का शिकार हो जाएगा और आपका एक दो दिन में ही पौधा मरने लगेगा। तो इस ढंग से मैंने सारे गमलों को सुखा लिया है और आज मुझे दो दिन हो गए हैं अपने गमलों की सफाई करते हुए। मैं एक हफ्ते पहले आपको दिखाई दे रहा होगा दूर कहीं ये मैं लेके आई हूँ पौधों को, और मैं एक हफ्ता हो गया है मैंने अभी तक पौधे नहीं लगाए हैं और इसे अपने गार्डन पर रखा हुआ है और काफ़ी अच्छे भी पौधे हो गए हैं मेरे एक हफ्ते में। और आज मैं इन पौधों को लगाते हुए आपको दिखाऊंगी। तो देखिए जो गमला मेरा बहुत गंदा सा दिखाई दे रहा था अब इतना अच्छा हो गया है। ये जो मैं पेंट इन गमलों में कर रही हूँ ये है बर्जर का वेदर, वेदर कोट, और इसमें मैं आधा पानी और आधा पेंट मिलाती हूँ, जिससे कि एक डिब्बे में आ, मेरा पचास गमले आसानी से हो जाते हैं। कभी-कभी छोटे गमले होते हैं तो साठ सत्तर तक पहुँच जाते हैं। तो इस ढंग से मैं सारे गमलों में पेंट कर लिया। पेंट करने से गमले ज़्यादा साफ़ सुथरे दिखाई देते हैं और कोई भी पौधा हम लगाते हैं तो वो सुंदर दिखाई देता है। गंदे गमले में पौधा अच्छा दिखाई नहीं देता और गार्डन भी हमारा रफ जैसा दिखाई देता है। तो थोड़ी सी अगर हम मेहनत कर रहे हैं तो इतनी मेहनत और करें। मेरे पास तो करीब दो हज़ार के समथिंग गमले हैं, तो मैं सब में गमले खुद ही पेंट करती हूँ और इसे मैं बरसात ख़त्म होने के बाद ही करती हूँ और ये अगले सीज़न तक चलेंगे, फिर अगले सीज़न में फिर मैं करूँगी। तो ये मेरे गमले हमेशा साफ़ सुथरे बने रहते हैं और नहीं तो ये गमले ख़राब हो जाते हैं, काई लग जाती है तो गार्डन भी देखने में अच्छा नहीं लगता है। और इस समय तो दीपावली का समय चल रहा है, तो हम अपने गार्डन की, अपने घर की सफाई कर ही रहे हैं, तो हम अपने गमलों की भी सफाई करें जिससे हमारे गमले भी साफ़ सुथरे दिखाई दें और गमले भी सूख जाएंगे तो पौधा भी ख़राब नहीं होगा। तो vinca के पौधों के लिए विशेषकर, अब वैसे तो आप सभी गमलों के लिए पौधों को ऐसे ही गमले साफ़ करें, परंतु vinca के लिए विशेषकर आप रखें और नमी वाले गमले में इसको ना लगाएं, सूखे गमले में ही इस पौधे को लगाएं तो आपका पौधा एकाएक नहीं मरेगा। दूसरी बात का ध्यान ये रखना है कि मिट्टी भी ड्राई होने के बाद ही आप इस्तेमाल करेंगे। मैं अभी आपको मिट्टी तैयार करते हुए दिखाऊंगी। तो चलिए दोस्तों, मैंने पेंट कर लिया है और मैंने काफ़ी गमले में पेंट कर लिया है। आज सुबह से ही मैं पेंट कर रही हूँ गमलों में, तो मेरे बहुत सारे गमले पेंट हो चुके हैं।
ये देखिए, आप देख भी रहे होंगे, कई गमले आपको दिखाई भी दे रहे होंगे पेंट करे हुए। ये देखिए कितने सारे गमलों में मैंने पेंट कर लिया है। तो अब मैं देखिए मिट्टी ले ली है मैंने। मेरे जो गार्डन की मिट्टी है काफ़ी रेतीली है, क्योंकि इसमें कई बार मैं रेत मिला चुकी हूँ और ये मेरी कंपोस्ट, ये मैं काउडन कंपोस्ट इस्तेमाल करती हूँ और ये मैंने ले ली है धान की भूसी। धान की भूसी भी जब हम बाहर से लेके आते हैं तो थोड़ा सा मॉइस्चर रहता है उसमें, उसको भी आप पूरी तरह से सुखा लें। सूखने के बाद ही उसे आप डालें, क्योंकि धान की भूसी भी बाहर पड़ी रहती है तो वो उसमें मॉइस्चर हो जाता है। और इसमें हम fungicide powder इस्तेमाल करेंगे। फंगिसाइड में आप कोई भी जो पाउडर इस्तेमाल कर रहे हैं उसे आप इस्तेमाल करें। मैं ये टाइकोडर्मा ही है, ये नीमोडर्मा के नाम से है, वही टाइकोडर्मा की ही वैरायटी है और मैं इसको ही इस्तेमाल करती हूँ। वैसे मैं और पौधों में नीम की खली का ज़्यादा प्रयोग करती हूँ, इसमें मैं नीम की खली नहीं डालती हूँ, इसमें मैं फंगस पाउडर डालती हूँ। और जब भी आप पौधों में पानी डालें तो फंगस पाउडर ज़रूर मिला लें, जिससे कि इसमें एकाएक फंगस नहीं लगेगी। तो देखिए इस ढंग से हम बिल्कुल मिट्टी को तैयार कर लेंगे। ये देखिए मैंने बहुत अच्छे ढंग से इसको मिला लिया है और मिलाने के बाद मेरी मिट्टी इस ढंग से हो गई है, क्योंकि मेरी मिट्टी में सैंड जर्ज वो है, मेरी मिट्टी सैंड है उसमें। तो आप उस, अगर आपकी मिट्टी चिकनी है तो आप उसमें सैंड अवश्य मिलाएँ, क्योंकि पानी एकदम रुकना नहीं चाहिए गमले में। और गमले में अगर पानी रुका नहीं, यह पौधा बहुत जल्दी ख़राब हो जाएगा, गलने लगेगा, इसकी स्टेम गल जाती है। और इसको ज़्यादा बड़े गमले की ज़रूरत नहीं होती है। देखिए मैंने ले लिया, आप छः इंच से लेकर नौ इंच तक के पॉट में इसको लगा सकते हैं, बहुत फैले गमले की भी इसको ज़रूरत नहीं होती है। तो ये मैंने ले लिया है, मेरा ये नौ इंच का गमला है, मेरे पास इससे छोटे गमले नहीं है, सबसे छोटा गमला यही है। अब ये देखिए मैंने इसको पॉलीथीन जो है मैंने पीछे से इसको हल्के तरीके से खींच लिया। अगर आप चाहें तो इसको कट करके भी निकाल सकते हैं। इसकी रूट जो ख़राब नहीं होनी चाहिए, बहुत पतली पतली सी रूट होती है इसकी और ये डिस्टर्ब नहीं होनी चाहिए। आसानी से आप पीछे से पॉलीथीन को कर लें, हटा लें या फिर कट करके भी आप निकाल सकते हैं। मैंने कट इसलिए नहीं किया क्योंकि ये पॉलीथीन मेरे काम आ जाती है, मैं कटिंग लगाते रहती हूँ तो मेरे काम आ जाती है, इसलिए मैंने पीछे से इसको खींच लिया है, जिससे मेरी पॉलीथीन भी ख़राब नहीं होगी। देखिए इस ढंग से हल्का सा यूँ प्रेस मारा और पॉलीथीन को पीछे से खींच लिया, तो इससे पॉलीथीन भी सेफ हो गई, हमारा बैग भी बचा रह गया और हमारा पौधा भी सेफ हो गया। इस ढंग से मैं सारे ही ये vinca के पौधे लगा लूँगी और मैं काफ़ी पौधे लेके आई हूँ, तो इसे ये पौधा मुझे काफ़ी पसंद है। इस बार बरसात में मेरे दो चार पौधे थे मेरे पास ये, तो ये मेरे थोड़े बरसात में ख़राब हो गए हैं, एक पौधा मेरा बचा हुआ है। तो ये पौधा मैं अब लगा लिए हैं मैंने, देखिए सारे पौधे मैंने लगा लिए हैं। और इस ढंग से लगाने के बाद आज जो मैं इसमें पानी दूंगी, आज मैं इसको फुल पानी दूंगी। पूरी तरह से इसको हम नीचे तक भिगो देंगे, क्योंकि इसमें बार बार पानी न डालें। जैसे हम अन्य पौधों में पानी डालते हैं, दूसरे तीसरे दिन हम पौधों को पानी देते हैं, इस पौधे को इतनी जल्दी जल्दी पानी ना दें, क्योंकि इसमें जो है इतनी मॉइस्चर की ज़रूरत नहीं है, वो पानी की ज़रूरत नहीं होती है। जब ये बिल्कुल ड्राई हो जाए तभी आप दें। अब बीच में एक दिन आप हल्की इसकी गुड़ाई कर लें। गुड़ाई करने के बाद भी जिस दिन आप गुड़ाई करें उस दिन इसमें पानी ना दें। सूख जाने के बाद, जैसे गुड़ाई करने के बाद एक दिन छोड़ने के बाद ही आप इसमें पानी दें। आज मैं इसमें फुल पानी दूंगी, उसके बाद एक हफ्ते बाद ही मैं इसमें पानी दूंगी। देखने के बाद ही, मैं चेक करने के बाद ही इसमें पानी डालती हूँ। देखिए इस ढंग से मैंने पानी डाल लिया है और सारे गमले पूरी तरह से पानी से भर दिए हैं। देखिए vinka एक ऐसा पौधा है, इसे ज़्यादा ओवर वाटरिंग से ये ख़राब हो जाता है, तो इसका ड्रेनेज का भी विशेष ध्यान रखना है, जिससे पानी गमले में बिल्कुल नहीं ठहरना चाहिए। इस बात का भी इस पौधे को लगाते समय विशेष ध्यान रखें। प्लास्टिक के पॉट में अगर लगा रहे हैं, अगर पहले से आप पौधे लगाते हुए आए हैं प्लास्टिक पॉट में, तो आप तभी इस पौधे को प्लास्टिक पॉट में लगाएं, अन्यथा इसको प्लास्टिक में नहीं मिट्टी में लगाएं। तो ये देखिए मैंने ये एक हफ्ता पहले लगाए थे और आज इनकी कंडीशन ये हो गई है। देखिए कितनी ज़्यादा फ्लावरिंग हो रही है। जो पौधे मैंने अभी पानी डालते हुए दिखाए थे वही पौधे हैं और देखिए कितनी इनकी ग्रोथ हो गई है और कितनी ज़्यादा फ्लावरिंग हो रही है इसमें। इसकी हल्की गुड़ाई करते रहें आप, इसमें जैसे बहुत गहरी गुड़ाई इसको नहीं चाहिए, हल्की हल्की ऊपर की गुड़ाई करते रहें। देखिए मेरे गमले में पूरी तरह से पानी इसमें देखिए सूखने लगा है, परंतु मैंने इसे पानी नहीं दिया है अभी। इसे दो दिन के बाद और दूंगी, क्योंकि और गमलों में देखिए मॉइस्चर बना हुआ है। जहाँ तक सनलाइट की बात करें, इस पौधे को सन लविंग पौधा है, सनलाइट की विशेष ज़रूरत है। आप इसे ऐसी जगह पर रखें जहाँ सुबह से शाम तक धूप आती है। कम से कम आठ घंटे की धूप में इस पौधे को रखें तो ये पौधा बहुत अच्छी फ्लावरिंग करता रहेगा। अगर आपने इसे सेमी साइड में रख दिया तो ये पौधा ख़राब हो जाएगा, या दो चार घंटे की धूप में भी ये इतनी अच्छी फ्लावरिंग नहीं करेगा। तो इस बात का विशेष ध्यान रखें और जब भी इसमें पानी डालें आप इसे थोड़ा सा fungicide powder डालने के बाद ही इसमें पानी डालें। इसमें थोड़ा पानी में मिला लें और उसको दें। आप इसकी बार बार रिपोर्टिंग ना करें, इस पौधे को ज़्यादा रिपोर्टिंग पसंद नहीं है, आप इसे बार बार रिपोर्ट ना करें। कोई भी इसमें केमिकल फर्टिलाइज़र ना डालें और इसकी बार बार कटिंग ना करें। या कटिंग करने के बाद आप इसमें fungicide powder लगा सकते हैं, जिससे फंगस का अटैक ना हो। घना करने के लिए आप अपने पौधों की पिंचिंग करते रहेंगे। पिंचिंग भी आप साफ हाथों से करें या फिर साफ आप कैंची से करें। एक पौधे की कटिंग करने के बाद उसको स्टेरिलाइज कर लें आप, या फिर उसे साफ साफ करने के बाद ही आप दूसरे पौधे का में इस्तेमाल करें, जिससे कि आपका पौधा फंगस का अटैक नहीं होगा।
एक ही कैंची से आप सादी सभी पौधों को एक साथ ना काटें। एक पौधे को काटने के बाद उसे साफ करें, फिर से दूसरे पौधे को काटें। इससे आपके गार्डन में ये हमेशा बना रहेगा। Thank you.